आज का हमारा जो टॉपिक है वो होने वाला है ECG और difference between vein and artery. ठीक है, इसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले हम तीन डेफिनेशन डिस्कस करेंगे। एक होगा Stroke volume क्या होता है, और cardiac output क्या होता है, और Blood pressure क्या होता है। ये तीन छोटी-छोटी डेफिनेशन है, इनके बारे में पढ़ना ज़रूरी है क्योंकि लास्ट क्लास के अंदर हमने किया था कार्डिक साइकिल और उसी से ये रिलेट करती है। ठीक है, तो सबसे पहले देखिए क्या है Stroke volume. Stroke volume क्या होता है और cardiac output क्या होता है, दोनों ही कुछ सिमिलर हैं, थोड़ा सा डिफरेंस क्या है वो मैं बताने जा रहा हूँ। देखिए, एक हार्ट के द्वारा, हार्ट के द्वारा कितना वॉल्यूम ब्लड का एक कार्डिक साइकिल के दौरान पंप किया जाता है, यानी कि एक कार्डिक साइकिल के दौरान कितना वॉल्यूम ब्लड का पंप किया जाता है किसी भी हार्ट के द्वारा, उसे हम बोलते हैं Stroke volume. ठीक है, और जो Stroke volume है ये होता है सेवेंटी एम एल, यानी कि सत्तर एम एल जो ब्लड है वो एक कार्डिक साइकिल के दौरान हार्ट के द्वारा पंप किया जाता है। ये होता है Stroke volume. तो क्या होगा Stroke volume, कैसे लिखेंगे हम? Volume of blood pumped by heart in one cardiac cycle is known as stroke volume and stroke volume is seventy M L. ठीक है, ये था Stroke volume. अब देखिए, अब हम बात करते हैं cardiac output की। Cardiac output क्या होता है? ठीक है, cardiac output होता है कि एक मिनट में कितना वॉल्यूम ब्लड का पंप किया जाएगा हार्ट के द्वारा, वो होगा cardiac output, है ना। कुछ सिमिलर लग रहे हैं ना आपको। Stroke volume तो होता है एक कार्डिक साइकिल के दौरान कितना, अ, ब्लड पंप किया गया, और cardiac output होता है एक मिनट में कितना ब्लड पंप किया गया। ठीक है, तो वहाँ पे एक कार्डिक साइकिल की बात हो रही है, यहाँ पे एक मिनट की बात हो रही है। ठीक है, तो cardiac output क्या होता है कि volume of blood pumped by heart in one minute, this is known as cardiac output. और cardiac output को हम न्यूमेरिकली लिख सकते हैं हार्ट रेट इंटू में Stroke volume. ये आपको याद रखना कि cardiac output क्या होता है। आपसे पूछ लिया जाएगा कि हार्ट रेट इंटू में stroke volume is known as, आप बोलोगे cardiac output. हार्ट रेट होता है सेवेंटी टू और Stroke volume होता है सेवेंटी, तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, five hundred forty, sorry five thousand forty, मतलब पाँच हज़ार चालीस M L, approx five litre, approx पाँच लीटर जो ब्लड है वो cardiac output होता है। इतना, अ, एक मिनट के अंदर ब्लड पंप किया जाता है। तो this is cardiac output. Next देखिए Blood pressure. Blood pressure क्या होता है? देखिए ये ब्लड वेसल्स हैं, ब्लड वेसल्स के अंदर ब्लड जो फ्लो कर रहा है, अब फ्लो जो कर रहा है, अब ये जो वॉल्स हैं इसके ऊपर ब्लड क्या है, प्रेशर लगा रहा होता है। ठीक है, जो प्रेशर लगाया जाता है उसको Blood pressure कहते हैं। तो ब्लड के द्वारा वॉल्स पर जो प्रेशर लगाया जाता है उसको हम क्या कहते हैं, Blood pressure कहते हैं। तो pressure exerted by blood on the walls of blood vessels, उसको बोलते हैं Blood pressure. अब Blood pressure को किस इंस्ट्रूमेंट से मेजर किया जाता है, उसका क्या नाम है? उसका नाम होता है sphygmomanometer. Blood pressure is measured by sphygmomanometer. ये आपको याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इस इंस्ट्रूमेंट का क्या नाम होगा? स्पाइग्मोमैनोमीटर। नॉर्मल वॉल्यूम क्या होती है Blood pressure की? वो होती है one twenty by eighty M M of H G. अब ये वन ट्वेंटी बाई एट्टी क्यों लिखा? एट्टी बाई वन ट्वेंटी क्या ये लिख सकते हैं? नहीं, ये गलत हो जाएगा। यहाँ पे आपको लिखना है one twenty by eighty M M of H G, और फिर आपको ना बताना पड़ेगा कि वन ट्वेंटी क्या है और एट्टी क्या है। आपको बताना पड़ेगा जो वन ट्वेंटी है वो सिस्टोलिक प्रेशर है, यानी कि सिस्टोलिक का मतलब होता है कॉन्ट्रैक्शन। हार्ट की जब कॉन्ट्रैक्शन हो रही है तो कितना Blood pressure है वो होता है सिस्टोलिक, और डायस्टोलिक रिलैक्सेशन स्टेट जब हो रही है तो उसमें कितना Blood pressure है। तो सिस्टोलिक प्रेशर वन ट्वेंटी और डायस्टोलिक प्रेशर एट्टी होता है। ये भी आपको याद रखना पड़ेगा। कहीं आप ये मत बोल देना कि जो एट्टी है वो होता है सिस्टोलिक और वन ट्वेंटी ये होता है डायस्टोलिक, वहीं पे आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा। ठीक है, आपको ये पूरी इन्फॉर्मेशन याद रखनी है, नॉर्मल वॉल्यूम क्या होती है और नॉर्मल वॉल्यूम के अंदर सिस्टोलिक कौन सा है और डायस्टोलिक कौन सा है। Is that clear? Next देखिए, नेक्स्ट बात करते हैं हम ECG की। ठीक है, ECG kya hota h? ECG एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है जो कि हार्ट की इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी को, हार्ट की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को क्या करता है, रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, आपको मूवी के अंदर देखा होगा कि एक पेशेंट है जो बेड के ऊपर लेटा हुआ होता है, वहाँ पे साइड में कुछ टीवी जैसा मॉनिटरिंग स्क्रीन दिख रही होती है, वहाँ पे आपको ECG दिख रहा है, वो ECG होता है, उसमें पीप पीप की आवाज़ आती है, कुछ ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता रहता है वो, है ना, अचानक, ये होता है ECG. और ECG की जो फुल फॉर्म होती है वो होती है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। ये आपको याद रखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों याद रखनी है वो मैं अभी बताऊंगा। देखिए, ECG is the representation of electrical activity of heart. Okay, अब किस इंस्ट्रूमेंट के द्वारा ये मेजर किया जाता है, उस इंस्ट्रूमेंट का नाम होता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। ठीक है, किस इंस्ट्रूमेंट के द्वारा ECG को मेजर किया जाता है तो आप कहोगे इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, उसका नाम होता है। फर्स्ट इन्वेंट किसने किया, वो किया इथोवेन ने। यहाँ पे बी लिखा हुआ है, यहाँ आपको आपको वी लिखना है, ये शायद गलत लिखा हुआ है तो आप चेक कर लेना, मे बी यहाँ पे इथोवेन आएगा, है ना। तो इथोवेन ने क्या किया था, इसको इन्वेंट किया था सबसे पहले ECG को। अब आप एक बात समझिए, यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि ECG स्टैंड्स फॉर, आपको ऑप्शन दिए जाएंगे। पहला ऑप्शन जो दिया गया वो आपको दिया गया इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, तो आप इसी को टिक करोगे और वहीं पे आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा। क्योंकि देखिए ई और ये सी और ये जी हो गया ECG. और इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ लग भी सही रहा है, लेकिन ये गलत है क्योंकि ये इंस्ट्रूमेंट का नाम है जो ECG को मेजर करता है। ECG की फुल फॉर्म तो ये है राइट, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। तो यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है। Electrocardiogram is the full form of ECG and electrocardiograph instrument का नाम है। तो आपको ये बहुत ही बारीकी से याद रखना है, ठीक है। तो नेक्स्ट देखिए क्या है, ये आपको ECG दिख रहा है, है ना, दिस इज ECG. अब देखिए क्या होता है इस ECG के अंदर, जो ये आपको दिख रहा है ना, ये दिख रहा है, इसको बोलते हैं पी वेव, है ना। और जो ये, ये दिख रहा है इसको बोलते हैं क्यू वेव, और ये है इसको बोलते हैं आर वेव, और इसको बोलते हैं एस वेव, ये जो है इसको एस वेव बोलते हैं, और इसको बोलते हैं टी वेव, ठीक है। एंड ये पूरा का पूरा ECG है, इसमें नाम दिया गया कि ये पी वेव है, ये क्यू वेव है, और ये आर है, ये एस है, और ये टी वेव है, ठीक है। अब देखिए ये जो है ना, ये तीनों, ये पी थी, ये क्यू है, ये आर है, ये एस है और ये टी है, ठीक है। अब पी वेव किसको रिप्रेजेंट करती है, मतलब पी वेव किसको रिप्रेजेंट करेगी, ये रिप्रेजेंट करती है आर्ट्रियल सिस्टोल को। मतलब कि जब आर्ट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होते हैं ना, तो तब ये वेव जनरेट होती है, ठीक है। अब क्यू वेव किसको करती है, वो करती है वेंट्रिकल सिस्टोल को, यानी कि जब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, ठीक है। और जो ये क्यू आर एस है ना, पूरा का पूरा Q R S, Q R S complex बोलते हैं इसको पूरे को, क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स। जितने Q R S complex number होंगे ना, उतनी ही हार्ट बीट होती है। यानी कि अगर आपको उस मशीन के अंदर, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ के अंदर अगर आपको ये sixty Q R S complex दिख रहे हैं तो वहाँ पे हार्ट बीट सिक्सटी होगी, ठीक है। तो number of Q R S complex is equal to number of heart beat, is that clear? ये होता है। अब यहाँ पे टी वेव क्या होती है, टी वेव किसको रिप्रेजेंट करती है, ये करती है कि वेंट्रिकुलर रिपोलराइजेशन को, यानी कि जो वेंट्रिकल्स हैं वो अपनी ओरिजिनल स्टेट में आते हैं। वेंट्रिकल्स क्या आते हैं, ओरिजिनल स्टेट में आते हैं। फिर होता है, ये होता है एंड ऑफ टी वेव, यहाँ पे टी वेव एंड हो रही होती है, तो ये होता है ज्वाइंट डायस्टोल की बिगिनिंग होना, यानी कि रिलैक्सेशन वहाँ पे शुरुआत हो रही है, वो रिलैक्सेशन कर रहे हैं, मतलब उसकी शुरुआत हो रही है। या फिर बोल सकते हो कि वेंट्रिकुलर सिस्टोल, यानी कि जो कॉन्ट्रैक्शन हो रहा होता था वो ख़त्म हो रहा है। या तो बोल सकते हो आप end of T wave represent करती है एंड ऑफ वेंट्रिकल सिस्टोल और बिगिनिंग ऑफ ज्वाइंट डायस्टोल। तो ये कहानी पूरी ECG की थी। तो आपको कैसे लिखना है वो देखिए। देखिए in ECG P wave represent atrial depolarization, यानी कि आर्ट्रियल सिस्टोल, ठीक है। Q wave represent beginning of ventricular depolarization, यानी ventricle systole. Q R S complex represent ventricular depolarization, ठीक है। वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन यानी कि वेंट्रिकुलर सिस्टोल को रिप्रेजेंट करती है। T wave represent ventricular repolarization, ये वेंट्रिकुलर रिपोलराइजेशन को वेंट्रिकल करती है, यानी कि return of ventricle to original state, ठीक है। अब आगे देखिए, अब आगे क्या कहता है, number of Q R S complex वो होते हैं नंबर ऑफ हार्ट बीट की। जितने Q R S complex number होंगे उतनी ही हार्ट बीट काउंट की जाएगी। अब देखिए ECG के अंदर सेगमेंट है, ECG के अंदर एक सेगमेंट है, जो एस टी सेगमेंट होता है ना, मतलब जो एस और टी दोनों मिला के होता है, अगर वो डिप्रेस्ड मिला तो वहाँ पे कौन सी डिजीज़ हो जाएगी हार्ट की, कौन सा डिसऑर्डर हो जाएगा, वहाँ पे हो जाएगा मायोकार्डियल इस्चीमिया। तो वहाँ पे हम ECG में देख के बता सकते हैं कि इस पर्सन को मायोकार्डियल इस्चीमिया हुआ है, ठीक है। और जो एस टी सेगमेंट डेविएट हो गया तो उसमें हम बताएंगे कि ये मायोकार्डियल इन्फ्रेक्शन हो गया। अब ये मायोकार्डियल इस्चीमिया इसके अंदर क्या होता है, इस डिसऑर्डर के अंदर क्या होता है और मायोकार्डियल इन्फ्रेक्शन के अंदर क्या होता है, ये हम नेक्स्ट क्लास के अंदर स्टडी करेंगे। हम जो नेक्स्ट क्लास टॉपिक है वो लेके आएंगे डिसऑर्डर ऑफ हार्ट। हार्ट के अंदर कौन कौन से डिसऑर्डर हो सकते हैं, करीबन दस या बारह डिसऑर्डर होंगे, वो वन बाय वन करके हम डिस्कस करेंगे। तो फिलहाल के लिए आपको याद रखना है कि अगर एस टी सेगमेंट डिप्रेस होता है तो उसको हम मायोकार्डियल इस्चीमिया बोल देंगे, और जो एस टी सेगमेंट डेविएट हो गया उसको हम मायोकार्डियल इन्फेक्शन बोल देंगे। अब आगे देखिए एक important line, if graph becomes a straight line, अगर ग्राफ स्ट्रेट लाइन दिखता है उस मशीन के अंदर, उसको क्या होगा फिर कार्डिक अरेस्ट हो जाएगा और जो पर्सन है उसकी मौत हो जाएगी, मर जाएगा, और जो इंस्ट्रूमेंट है वो ऐसी साउंड प्रोड्यूस करेगा, पीप पीप एंड then P, बिल्कुल पी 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 पी, है ना। तो ऐसी साउंड वो प्रोड्यूस करता है। Is that clear? तो ये हमारा जो टॉपिक था वो था ECG, ये हो गया ख़त्म। अब हम बात करते हैं Artery और वेन की। सबसे पहले Artery देखिए क्या होती है Artery, है ना। Artery जो होती है वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती है। अगर आपसे पूछे कि भैया बताओ Artery और वेन में क्या डिफरेंस तो, तो आप कहोगे जो Artery होती है ना वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती है, और जो वेन होती हैं वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती हैं। ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है। अब ऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो क्या करेगा, कोई भी जो Artery है वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेगी हार्ट से, मान लिया ये हार्ट है इसे लेगी, तो इसे क्या है दूर जाएगी ना, ऑक्सीजन लेके दूर जाएगी ना बॉडी पार्ट्स तक। तो जो Artery है ना वो कैरी करती है blood away from the heart, है ना, carry away from the heart. और इसका जो ल्यूमेन होता है वो नैरो होता है। अगर ल्यूमेन नैरो है, ये मान लिया ये ल्यूमन नैरो है इसका, ये तो Artery है और ये वेन है। अगर इसका ल्यूमन नैरो है तो जो ब्लड का प्रेशर है एज कंपेयर टू दिस वो क्या होगा, हाई होगा। और जो ये वेन है इसका जो ल्यूमन है वो ज़्यादा है तो इसका Blood pressure थोड़ा सा कम होगा, है ना। तो ये भी बात देखिए। अब Artery जो है वो मैंने बताया था ऑक्सीजनेटेड ब्लड को क्या करती है, कैरी करती है, लेकिन यहाँ पे कुछ एक्सेप्शन भी है जिनका नाम Artery है लेकिन वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है। वो कौन कौन सी है, जैसे कि पल्मोनरी Artery और अम्बिकल Artery, ठीक है। ये दो Artery ऐसी हैं जिनका नाम तो Artery है, पल्मोनरी Artery और अम्बिकल Artery, लेकिन ये कैरी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड करती है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना पड़ेगा, यहाँ पे एक्सेप्शन भी है। आप बोल सकते हो कि जितनी भी Artery हैं वो क्या करती हैं, ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है, लेकिन यहाँ पे आपको बोलना पड़ेगा कि पल्मोनरी Artery और अम्बिकल Artery को छोड़ दो, बाकी सारी Artery की क्या करती है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है। तो यहाँ पे ये एक्सेप्शन है, ये आपको याद रखना पड़ेगा। तो ये था Artery. अब veins को समझिए, वेन क्या होता है। वेन कैरी करेगी टुवार्ड्स द हार्ट, मतलब जितना भी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो हार्ट की तरफ लेके आएंगी ना, कैरी सॉरी ब्लड की हार्ट की तरफ ही तो कैरी करेंगी वो, है ना। तो वो होगी veins जो कैरी करती है deoxygenated blood, carry blood towards heart, है ना। इनका जो ल्यूमन है वो वाइड होगा, वाइड ल्यूमन होने की वजह से जो ब्लड फ्लो है अंडर लो प्रेशर होगा, लेकिन जो Artery है उनका थोड़ा हाई प्रेशर होता है, है ना। कैरी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती है, लेकिन एक्सेप्शन यहाँ पे भी है, पल्मोनरी वेन और अम्बिकल वेन, इन दोनों को छोड़ दो, ये जो दोनों हैं ये वेन है, नाम इनका वेन है, लेकिन ये ऑक्सीजनेटेड कैरी करती हैं, ठीक है। तो ये एक्सेप्शन है, ये आपको याद रखना पड़ेगा। तो ये हमारा Artery वेन सब खत्म हो गया, है ना। हमने आज की क्लास में क्या किया, Stroke volume क्या होता है वो पढ़ लिया, Cardiac output पढ़ लिया, Blood pressure पढ़ लिया, ECG पढ़ लिया, वेन और Artery के अंदर क्या डिफरेंस है वो पढ़ लिया, ठीक है। तो आज की क्लास हमारी हो गई ख़त्म। अगर आपको इसके नोट्स चाहिए, बिल्कुल प्रॉपर नोट्स चाहिए, तो आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन के अंदर जाना है, वहाँ पे आपको लिंक दिया मिलेगा और वहाँ पे क्लिक करना है, डायरेक्ट आपको नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है। बिल्कुल सारे नोट्स मिल जाएंगे विद डायग्राम, ठीक है। और एक बात और, जो भी मैं ये human physiology आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, जितनी भी human physiology पढ़ाऊँगा, human physiology के अंदर करीब करीब छः या सात चैप्टर होंगे, ठीक है। जैसे कि अभी मैंने स्टार्ट किया है, क्या किया हुआ है, ये स्टार्ट किया हुआ है ब्लड के बारे में, मतलब पूरा कार्डियोवास्कुलर सिस्टम स्टार्ट किया हुआ है, है ना, ब्लड एंड कार्डियोवास्कुलर सिस्टम पूरा का पूरा स्टार्ट किया है, जो कि नेक्स्ट क्लास के अंदर हमारा ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। जो नेक्स्ट क्लास होगी वो हमारी लास्ट क्लास होगी इस ब्लड और कार्डियोवास्कुलर सिस्टम की यूनिट की, पूरी यूनिट है ये, तो इसकी लास्ट क्लास होगी। फिर हम स्टार्ट करेंगे डाइजेशन स्टार्ट करेंगे, उसके बाद एक्सक्रिएशन स्टार्ट करेंगे। डाइजेशन के अंदर भी बहुत सारे लेक्चर होंगे, एक्सक्रिएशन स्टार्ट करेंगे, तो धीरे धीरे पूरी human physiology फिनिश करेंगे। और जो ये human physiology है ये 11th क्लास के बच्चे पढ़ सकते हैं और b pharmacy सेकंड सेमेस्टर के बच्चे पढ़ सकते हैं। और जो ये human physiology का जो ब्लड वाला टॉपिक है, ब्लड और कार्डियोवास्कुलर वाला टॉपिक है, ये फर्स्ट सेमेस्टर में आता है, b pharmacy फर्स्ट सेमेस्टर में भी है। और जो ये पूरी human physiology है ये d pharmacy सेकंड सेमेस्टर के अंदर भी है। तो इलेवेंथ, 11th क्लास वाले बच्चे पढ़ सकते हैं b pharmacy सेकंड सेम और d pharmacy सेकंड सेम, इन बच्चों के लिए है, बिल्कुल सेम है, बिल्कुल सेम सब्जेक्ट है, सारे टॉपिक सेम होंगे, तो ये आप पढ़ सकते हो। ठीक है, तो आज की क्लास की में इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर।